नोग फट्र। आग्य। अज आज अपर हम बात करेंगे आइशार मोटर्स के बारे में कल टाटा मोटर्स की बात कीती प्रड़ा इक विखने सब आया ही था आज लिए इस यहम में भी similar situation देखने को मिल रही है इसलिए बहुत से लोग यहाप पर थोड़े euphoria stage में फ़र्स गया है उनके लिए काफी सरी important वीडियो है जो लोग अभी invest करना चाहते है उनके लिए भी है short term long term सब के लिए राय दूंगा तो current यहाप पर मैंने कुछ study किया and according to the price action and financials दोनों भी प्रॉपर ले देखने important है आप सिर्फ टेक्निकल देखोगे और आपको यहाप पर financials बात में crunch कर देंगे दोनों प्रॉपर लिस्टों करोगे दोने एक अच्छी वीव से देखोगे तब जाके कहीं of false breakout आपको थोड़ा सिखा भी रहा हूं यहाँ पर इसे कहते है एक क्लीर केस ऑफ फॉल्स ब्रेक आउट के बाद पर स्टॉक नीचे चला गया इसके बाद इसने एक सपोर्ट पकड़ा और सपोर्ट से वापस रिटन गया यहापर नेक्स टाइम जब यह तोड़ा तब वापस इसने एक सपोर्ट पकड़ा वापस ट्राइकी वापस एक फॉल्स ब्रेक आउट नहीं कह सकते हैं लेकिन ब्रेक आउट फेल यहाँ पर कह सकते हैं फॉल्स ब्रेक आउट तो इसे ब्रेक आउट फेल कहेंगे तो ब्रेक आउट यहाँ पर फेल हुआ उसके बाद व सपोर्ट होगा that would be a चोटा सपोर्ट अगर हम बोल सकते हैं तो 2550 के आ रहा हूं और बाद में एक बड़ा सपोर्ट कह सकते हैं जो के एक्जाट सपोर्ट तो यह उसका नेक्स्ट सपोर्ट होगा अब एक तो दो बाते हो सकती है 2400 रूपीज के उपर यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट पकड़ सकता है तो अगर वहां से भी तूट गया तो और फॉर्दर गिरावट देखने को मिल सकती है बट बट क्या यह भी सपोर्ट तूटेगा इससे हमें जानना थोड़ा इंपोर्ट है इसलिए हम थोड़ा जाएंगे फाइनाशल की उपर फाइनाशल म में इसने उल्टा ज्यादा चका माया फिर भी स्टॉक बेरिश क्यों जा रहा है तो बेरिश इसलिए जा रहा है रेविन्यू भी बड़ा है प्रॉफिट भी बड़े है इसलिए जा रहा है यह अगर आप देखोगे तो यहां पर इसका जो एपीए से जो मार्च ट्वेंट that is December quarter में उसमें भी इसका EPS कम हुआ है क्योंकि स्टॉक अगर हम थोड़ा पीछे जाके देखे तो स्टॉक पहले ही बहुत जादा बढ़ चुका है पहले ही बहुत जादा बढ़ चुका है आप यहां पर यह बुलरन देख सकते हो clearly क्या बढ़िया बुलरन आई है यहां प उसके वज़े से स्टॉक की प्राइस उपर चलेगी लेकिन EPS को सिमिलर रखने के लिए या फिर अच्छा EPS बनाने के लिए प्रॉफिट भी बढ़ने जरूरी है प्रॉफिट बढ़े नहीं बढ़े ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ प्रॉफिट भी बढ़े लेकिन उसका एक रेशियो होता है प्रॉफिट बाइ स्टॉक की प्राइस एक रेशियो होता है लॉंग टम में यह हमेशा रेशियो को मेंटेन करके चलता है तो फ्यूचर बिजनस प्रॉडिक्शन से यह एक मेंटेन करके चलता है इसलिए यहाँ पर हमेशा यह जबी भी यह जो डिस्बैल और ये एक टाइम पे आके थोड़ा equal होना important होता है अभी क्या हुआ है stock की price बड़ी है यहाँ पर profits भी बड़े हैं लेकिन उतने नहीं बड़े जितनी stock की price बड़ी है उससे हुआ क्या अभी फिलाल थोड़ा सामें bearish यहाँ पर signals देखने को मिला है जिससे अभी क्या होगा stock की price कम होगी and it will come equal to the profits जैसे ही यह profits के equal आजाएंगे तब तक next results आजाएंगे next results में यह देखीगा कि हाँ किया कितना profit हुआ है profit is good stock की price कितनी है क्या इसको equal करती है वैसे FIs और DIs इसको buy या sell accordingly करेंगे अगर अभी जो इसका अगर हम current calculation करें तो it actually deserves to be in 2400 to 2500 area अभी कहाँ पर है 2584 business अच्छा है long term में अच्छा बढ़ेगा तो हम एक बार के लिए मान सकते हैं कि थोड़ा हाँ यह थोड़ा disbalance चलता है येकिन इसका margin बहुत ज़्यादा उपर नहीं होना चाहिए जैसे हम देख सकते हैं अभी यह 3000 टच कर गया था तो 3000 टच नहीं होना चीए 4000 जाएगा तो बहुत ही ज़्यादा हो जाएगा फिर तो सब लोग short मार दें बड़े-बड़े जो smart traders है वो तो short ही मार देंगे आपको फजाके आप तो do भी जाओगे या तो for example अगर अभी यह 2000 भी होता तो obviously सब लोग बोलते आरे बाई कर लो बाई कर लो बहुत सस्ता स्टॉक है ऐसा हो जाता इसलिए currently अगर हम देखे तो वह balance maintain रहना बहुत जादा important है इसलिए अभी यह थोड़ा सा बेरिश दिखाया है इसका मतब यह नहीं कि स्टॉक बेरिश हो जाएगा स्टॉक खराब हो गया बिल्कुल भी इसी बात नहीं है स्टॉक अपने लेवल मेंटेन करने के लिए उपर नीचे उपर नीचे होता रहता है financials के इसलिए हमेशा financials को close देखो technicals को close देखो क्यों कि टेकनिकल से हमें बता चाता है कि जो ट्रेंड है वो क्या reverse हो रहा है क्या change हो रहा है या नहीं यह इसके लिए technicals होते technicals directly हमें analysis नहीं देते बस trend चल रहा है तो buy करो ट्रेंटर है तो इसा बल्कुल नहीं है financials भी देखो टेकनिकल भी देखो टेकनिकल से समझाएगा कि market क्या कह रहा है और market कहा जा रहा है financials समझेगा कि यह कहा तक जाना चाहिए और technicals में अगर यह जाधा ही उपर हो तो आप सभी को पता है कि क्या करना है निकल जाना है अगर टेकनिकल में यह जाधे नीचे हो तो आप सभी को पता है कि आए करना है और यह और नीचे आएगा तो आप इसमें और अडिन कर सकते हैं आप शॉट टम के लिए हो तो आपको पता होना चाहिए कि आपके लेवल्स क्या है आपके लेवल्स मैंने आभी आपको बता दिये कि इसका अगला सब्वोड़ 2500 शॉट सपोर्ट है मलब छोटा सब्वोड 24 2400 बहुत पक्का सपोर्ट सब्सक्राइब 2400 से रिवर्सल मार सकता है लेकिन आपको यह भी देखना है कि क्या यह वापस उससे नीचे भी ब्रेकडाउन नहीं होता अगर उससे नीचे कहीं भी ब्रेकडाउन हो जाता है और उसका आगला सब्वोड़ का 2200 अगर 2200 तक यह आ जाता है जो कि लगता नहीं आएगा बड़ आज आता है इनकेस बहुत द्वादा शॉटिंग हो जाती है तो आपको वहाँ पर बाइंग करनी है क्योंकि यह अपने फाइनशल से थोड़ा नीचे आ जाएगा तो आपको तो आपको यह बाइंग करनी है नेक्सी दिज़ म आपको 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 हुआ हुआ है